मध्य प्रदेश के गुना जिले में एक दिल दहला देने वाला अपराध हुआ, जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया है। एक अपराध जिसने सबको हिला दिया। 11 सितंबर 2024 गुना जिले में एक आठ साल की बच्ची से के साथ जो हुआ पूरे देश में आक्रोश पैदा कर दिया। इस अपराध की जड़ में क्या है और एक पिता ने अपनी बच्ची के साथ ऐसा क्यों किया, आज हम आज चर्चा करेंगे। गुना जिले के एक छोटे से गांव में एक बच्ची के साथ भयानक रेप हो जाती है। उसे अगवा कर लिया गया और उसके साथ बर्बरता की गई। पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया और आरोपियों की तलाश शुरू कर दी। बच्ची तीन दिन पहले लापता हुई थी। जब पुलिस ने बच्ची को पाया तो गांव के सारे लोगों की होश उड़ गई। बच्ची की हाथ पैर बंधी हुई लाश करीब 75 किलोमीटर दूर एक कुएं से मिली। पुलिस ने बताया कि बच्ची की रेप के बाद हत्या की गई है। पुलिस को लड़की का शव पोस्टमार्टम के बाद उसे उसके परिवार को सौंप दिया। पुलिस जब इन्वेस्टिगेशन शुरू किया तो घर वालों ने बच्ची को आखिरी बार अपनी पिता के साथ ही देखा गया था। इसके के बाद पुलिस बेटी की पिता को गिरफ्तार कर लिया क्योंकि लड़की को पिता अपनी बेटी तलाशी में कोई दिलचस्पी नहीं दिखा रहा था। पौलक के पूछताछ के बाद पिता ने कहा कि वो बच्ची को हत्या करके तौलिए से हाथ पैर बांधकर उसकी डेड बॉडी कुएं में फेंक दी थी और कहा कि वह बच्ची जन्म से ही से नफरत करता था क्योंकि वह बेटा चाहता था। स्थानीय सरकारी अस्पताल से डॉक्टर अंकित उपाध्याय ने कहा कि लड़की की हत्या से पहले बलात्कार की गई थी। पुलिस उसके ऊपर धारा एक दो के तहत अज्ञात आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज किया गया। बालिका हत्या एक ऐसी घटना है जो समाज की सोच और मानसिकता पर सवाल उठाती है। ये घटना न केवल दिल दहला देती है, बल्कि समाज की सुरक्षा और न्याय की व्यवस्था पर भी प्रश्न चिन्ह लगाती है। ये घटना हमें ये सोचने पर मजबूर करती है कि हमारा समाज कैसे बदल सकता है। हमें मिलकर अपराध के खिलाफ लड़ना होगा और समाज को बदलना होगा। ये सवाल खुद को पूछना होगा, क्या हमारा समाज सुरक्षित है? क्या हमारी बेटियां सुरक्षित हैं? क्या हमें अपनी सोच बदलनी होगी? इन सवालों का जवाब हमें खुद देना होगा। आज हमने गुना कांड के बारे में चर्चा की। यह एक दर्दनाक घटना है, लेकिन हमें इससे सबक लेना होगा और समाज को बदलने के लिए काम करना होगा।